का ये कौन सा स्टॉक है जो दीपावली में डबल कर सकता है दोस्तों और 2024 में ट्रिपल कर सकता है, 2025 में ये फोर टाइम्स इंक्रीज कर सकता है, 2026 में फाइव टाइम और 2027 में सिक्स टाइम, 2028 में सेवन टाइम और 2030 में टेन टाइम्स। यस, ये तेईस रुपया का कौन सा स्टॉक है जो हमारे सॉफ्टवेयर पे आया है और इसकी चर्चा पहली बार आज हम कर रहे हैं। तेईस रुपया पंद्रह पैसा का ये स्टॉक दोस्तों, और आज की तारीख है सोलह दस दो हज़ार तेईस। सबसे पहले देखते हैं कि इसकी पूरी कुंडली पता कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि क्या है। एक भी बेचने वाले लोग नहीं है, सभी लोग दो सौ अंठानवे क्वांटिटी यहाँ पे दिख रहा है। दो सौ अंठानवे क्वांटिटी तेईस रुपया पंद्रह पैसा में ख़रीदने के लिए तैयार है। एक हज़ार उनतालीस क्वांटिटी तेईस रुपया दस पैसा में ख़रीदने के लिए तैयार है। ग्यारह हज़ार क्वांटिटी तेईस रुपया पाँच पैसा में खरीदार खरीदारी करने के लिए तैयार है। और पंद्रह तेरह हज़ार पाँच सौ नौ क्वांटिटी तेईस रुपये में ख़रीदने के लिए तैयार है। और ग्यारह हज़ार दो सौ बाईस क्वांटिटी बाईस रुपये पंचानवे पैसा में खरीदार के बेचने वाले कोई भी नहीं है। और टोटल अगर हम देखें बाइंग की नेशनल स्टॉक, ये ये आप जो देख रहे हैं ना एनएसई का पोर्टल है, ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का पोर्टल है। एक भी बेचने वाले कोई भी नहीं है यहाँ पे, सिर्फ खरीदने वाले हैं एक लाख इकसठ हज़ार। इस पे नज़र बहुत कम लोगों की है, आप भी इस पे नज़र रखिए। हमारी बातें समझ में आ रही है अगर तो आप ले सकते हैं, पैसा आपका है दोस्तों, नुकसान आपका, प्रॉफिट आपका, हमारा इससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन हमारा काम था इसको ढूंढ कर आपको दिखाना कि क्या ये पैसा बना सकता है। तो आप भी एक ऐसा नहीं एक्सपीरियंस होल्डर हैं, कुछ ना कुछ तो ज़रूर जानते होंगे, लोगों से राय भी लीजिए इसके बारे में। हमारा काम है दोस्तों बताना। चलिए सभी दोस्तों को पहली बार आए हैं तो नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे परिवार को। और आने वाले जो दीपावली है, छठ पूजा है, भैया दूज है, बाकी जो क्रिसमस की 25 दिसंबर आ रहा है उसके भी एडवांस में नए साल 2024 की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको पूरे परिवार को M B A B K Singh की तरफ से दोस्तों। माता रानी आपकी सभी इच्छाएं पूरी करें, स्वस्थ रखें, इसलिए कि स्वास्थ्य ही धन है दोस्तों। तो चलिए आप उसके बाद कुंडली इसकी देख लेते हैं और तब बताएंगे कि क्या करना क्या है। अब यहाँ कुंडली देखते हैं इसके, तो आपको देखिए ट्रेडेड वैल्यू आज का है तीन लाख बाईस हज़ार छः सौ बहत्तर, ठीक है। ट्रेडेड वैल्यू इसका अगर रुपये में लाख में देखेंगे तो ये चौहत्तर चौहत्तर लाख तीन सौ दस का वैल्यू है। और अगर टोटल मार्केट कैप देखेंगे इसका तो सत्ताईस हज़ार सात सौ सत्ताईस नहीं लाख लाख में है इसका सत्ताईस हज़ार सात सौ पंचानवे, मतलब लगभग सत्ताईस करोड़ का, दो सौ दो सौ सतहत्तर करोड़ का, दो सौ सतहत्तर अठहत्तर करोड़ का मार्केट कैप इसका है और यही कह सकते हैं। दूसरी तरफ इम्पैक्ट कॉस्ट 0.56 यहाँ दिख रहा है zero point five, zero point six six और डेली वैलिडिटी की बात करेंगे तो 2.95 लगभग तीन परसेंट के आसपास, ठीक है। और एनुअलाइज्ड वैलिडिटी देखेंगे तो 556.36 और आपको बावन सप्ताह हाई देखेंगे अगर 28 जून तक का तो 48.75 और लो देखेंगे तो 20 परसेंट ये डिलीवरी में है। अपर बैंड, अपर बैंड 23, यहाँ देखिए ना दोस्त, अपर बैंड और ये लोअर बैंड, ठीक है, और प्राइस बैंड पाँच रुपया। दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे बी ए आर मार्जिन की तो हंड्रेड हंड्रेड पूरा रुपये। और इसकी एक चीज़ और आपको दिखा देंगे, applicable margin rate hundred rupees, ठीक है। अच्छा, दू, दूसरी चीज़, एक चीज़ और आपको देख लीजिए यहाँ पे, ये एक्टिव है कंपनी, इक्विटी में है, कोई भी डेरिवेटिव नहीं है, फेस वैल्यू इसका दो रुपया है। और अगर हम बात करेंगे इशू कैपिटल शेयर्स की तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ बारह करोड़ अड़सठ हज़ार बारह करोड़ का इसका share अभी तक है। और अगर हम बात करेंगे सर्विलेंस इंडिकेटर का तो E S M one oblique thirty five. दूसरी तरफ आप लोगों ने सब कुछ देख लिया। चलिए अब आपको मैं एक चीज़ और दिखा दूँ यहाँ पे कि क्या स्थिति है और कब ये आपको क्या करने वाला है। तो चलिए दूसरी तरफ देखते हैं कि क्या कर रहा है। अगर हम बात करते हैं, हम उस जगह लेके चलते हैं, कुछ स्क्रीनशॉट इसके हम रखे हैं, बहुत दिनों से इसके सर्च कर रहे थे, लेकिन आज हमने इसको पूरा फाइनली हम कहें कि आपको बताए दें, क्योंकि तीन बजे से पहले जिसने उठा लिया ये दस गुना करने के लिए तैयार है। और इस स्टॉक का नाम है, वो नाम भी आप जान लीजिए, इसलिए कि अभी तक तो नाम आप लोगों ने नहीं जान पाया कि कौन सा नाम है, और नाम नहीं जानेंगे तो फिर काम कैसे होगा दोस्त, नाम तो जानना पड़ेगा ना। तो नाम जानने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, उसको जहाँ पे इसकी गोदाम है वहाँ पे चलना पड़ेगा ना। तो गोदाम हमारा इसमें रहता है दोस्तों, ये गोदाम रहता है मेरे वो क्या बोलते हैं फाइल में। जब हम कोई स्क्रीन सेट करते हैं ना तो ये इधर ले आके लोड कर देता है, सेव कर देता है। और जब सेव कर देता है तो जब हम आते हैं इस आप लोग के लिए तो इसको लेके यहाँ से उठाकर और फिर दिखाते हैं कि देखिए यहाँ पे। तो देखिए हमने जब स्क्रीनशॉट लिया था तो ये इधर ला के लोड कर दिया, इसके चलते आपको थोड़ा सा टाइम लग गया। और ये स्टॉक है आपको, यही स्टॉक है जिसकी हम बात करें, इसका नाम है Bajaj Finserv लिमिटेड। और Bajaj Finserv लिमिटेड की जो बात कर रहे हैं हम, वो आपको ये भी बता दें कि सबसे पहले क्या है, इसका सब कुछ बता दिए आपको, और जब लेंगे उसके बाद ही पता चलेगा कि हम क्या करने वाले हैं। दूसरी तरफ ये आपको एक चीज़ बता दें, इसी में कॉल भी आते रहता है दोस्त, क्या बताएं। तो तेईस रुपया पंद्रह पैसा। अब यहाँ पे देखिए इसकी कुंडली देख लीजिए, बाईस रुपया पाँच पैसा का है और ये स्टॉक आपको कितना जाएगा वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलिए इक्कीस परसेंट का अभी तक इक्कीस परसेंट सस्ता मिल रहा है। ये तीस रुपया के आसपास गया था, लेकिन तीस रुपया जब पहुंचा नहीं दोस्तों, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया तीसरी number. Bright Chrome BCG, BCG stocks. और बीसीजी आपको मैं बता दूं कि ब्राइट क्रोम ग्रुप आज से, आज से, आज से खरीदना शुरू कीजिए। बाई बाई बीसीजी ग्रुप शुरू कीजिए और बिना सोचे समझे, बिना डरे रोज़ खरीदिए, दो चार, दो चार, दस, बीस, जो भी आपके कैपेसिटी मैं नहीं जानता और ना मैं बताता हूँ कि आप कितना खरीदिए कितना बेचिए। हाँ, लेकिन ये खरीदते रहेंगे ज़रूर आपको कभी भी नुकसान नहीं देगा। ऐसा नहीं होगा कि दस साल आपको झेलना पड़ेगा। ये तैयार है आपको दोस्तों, बीसीजी खरीदते रहिए और जो खरीद के रखेगा उसी को प्रॉफिट देगा। उस समय कहावत है कि वो एक कहावत है हम लोग को भोजपुरी में, उधर बिहार में कहावत है, पूरी दुनिया में कहावत वही है, लेकिन सब जगह अलग अलग माने रहता है। लेकिन हम उसको ज़रूर आपको बता दें कि क्या वो कहावत है कि जब, जब बारिश होना, होना शुरू हो जाएगा तब जाके हम अपना छत बनाएंगे। और एक और कहावत है वो द्वारे बारात लगी तो क्या वो हमको याद नहीं, आप लोग को मालूम है तो लिख दीजिए। तो वो भी भोजपुरी में कहावत है दोस्तों। तो वो काम M B A B K Singh नहीं करते हैं, पहले से प्लानिंग करते हैं। और सभी दोस्तों को बहुत बहुत एडवांस में आपको पंद्रह दिन पहले दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको, आपके पूरे परिवार को। तो चलिए इसमें तो हो गया ब्राइट क्रोम की बात में बात कर लिए, एक लेवल है दोस्तों, बस एक ही लेवल है। अगर ये उन्नीस रुपया पचहत्तर पैसा आता है, बीस रुपया पे स्टैंड होता है दोस्तों, एक भी स्टॉक बेचना नहीं है। अभी से खरीदना है ना, क्या दिक्कत है। बीसीजी अभी से खरीदना शुरू कीजिए दोस्तों। बीसीजी और बीसीजी और वेदांता के साथ साथ सुजलन एनर्जी पे अभी मेरी राय क्या है, रुक जाइए, रुक जा, रुक जाओ जाने वाले रुक जा, हम तो राही है मंजिल का। कैसे वो गाना है ना, नहीं बात। तो ये कहता है कि रुक जा, ज़्यादा आप तेज़ी मत भागो और जो होल्ड करके रखें रखे रहिए। सुजलन एनर्जी कहता है कि रुक जा, हम नहीं कहते हैं, ये कहता है। चलिए टाटा इन्वेस्टमेंट में जिसके पास है लगाते रहिए, रखते रहिए और ढेर सारी शुभकामनाएं आपको ब्रह्मचारिणी के दूसरे दिन की। माता रानी आपकी सभी इच्छाएं पूरी करें और आपका कल्याण हो। चलिए दोस्तों, मैं देख लिया आपको सब कुछ बता दिया और एक चीज़ और बताना बाकी है जो लास्ट में मैं आपको बता दूं कि अगर आपको कहीं पैसा लगाना है दोस्तों, तो पैसा लगाने का समय आ रहा है। बता दें दो दिसंबर 2023 से 30 मार्च के बीच में पैसा प्रॉफिट थोड़ा थोड़ा अगर जिस पोर्टफोलियो में जिस और उसको क्या बोलते हैं, मैं आपको ठेठ भाषा में बता दूं, प्रॉफिट मार्जिन भूल जाते हैं दोस्त, क्या आप लोग भुला देते हैं हमको। प्रॉफिट मार्जिन, प्रॉफिट मार्जिन किसको कहते हैं जानते हैं? सपोज डेट आपने सौ, सौ share खरीदा है और सौ share का दाम आपने सौ रुपया लगाया है, सौ रुपया लगाया है, एक महीना बाद ये, ये सौ रुपया का माल दो सौ हो गया, तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ, सौ रुपया। तो ये सौ रुपया निकाल लीजिए। तो सौ रुपया निकालने के लिए आपका ए-, एक रुपया का एक share खरीदे थे, तो सौ रुपया निकालने के लिए कितना होगा, अभी दो, जैसे कि दो, दो, दो रुपया हो गया, तो पचास share बेच दीजिए, पचास share इसमें, इसमें क्या है कि आपकी जो प्रॉफिट है वो निकल गया, पचास share उसी तरह दीजिए। इस तरह आपको दो महीना ये तीन महीना ये ऐसे करते रहिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, मतलब लाइक, लाइक कर दीजिए दोस्तों। इसके बाद एक वीडियो आएगा दोस्तों, 2024 में क्या करेंगे कि हमारा पैसा कम से कम 2024 से 2026 तक 10 गुना हो जाए दोस्तों। वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।